बोलूं थोड़ा सा अगले साल।
ओके, ऐसा सॉन्ग जो आपको किसी भी सिचुएशन में नाचने पे मजबूर कर सकता है।
तू लगा ले जब लिपस्टिक, मेरे फ्रेंड का गाना है, भाई का गाना है, पवन सिंह का। I think वो किसी को भी डांस करवा सकता है गाना। That's a crazy good song.
तो सुना आपने गुरु रंधावा ने पवन सिंह के बारे में जो कहा कि उनके सॉन्ग को सुनने के बाद उन्हें एनर्जी आती है और इसे वो कभी भी कहीं भी लॉलीपॉप गाना सुनते हैं तो डांस कर सकते हैं किसी भी सिचुएशन में। ये तो रही पवन सिंह को लेकर गुरु रंधावा की बयानबाजी। और अब आपको बता देते हैं कि क्यों विश किया है पवन सिंह ने गुरु रंधावा को। गुरु रंधावा का एक सॉन्ग है हाई रेटेड गबरू, जो टी सीरीज पे रिलीज हुआ था चार साल पहले, और उस सॉन्ग ने 1.1 बिलियन का आंकड़ा क्रॉस कर लिया है। और इस जादुई आंकड़े को जैसे ही इस सॉन्ग ने छुआ वैसे ही अपने इस खुशी को जाहिर किया गुरु रंधावा ने और सभी ने उन्हें बधाई दी है। तो पवन सिंह क्यों पीछे रहते, क्योंकि पवन और गुरु रंधावा की तो एक अलग ही तरह की जो बॉन्डिंग है वो पूरी तरह से लोगों के सामने दिखती है। सभी जानते हैं ये दोनों एक दूसरे को बहुत पसंद करते हैं और ऐसे में गुरु रंधावा को विश करते हुए पवन सिंह ने लिखा है कि खूब आगे बढ़ो मेरे भाई, और गुरु रंधावा ने अपने हार्ट का इमोजी बनाकर इस पोस्ट को शेयर भी किया है। आपको ये भी बता देते हैं कि ये दोनों एक दूसरे के गायकी के दीवाने हैं। कभी पवन गुरु रंधावा की गायकी के दीवाने होते हैं, कभी गुरु रंधावा पवन की गायकी के दीवाने होते हैं। और तो और ये दोनों बहुत ही अच्छा बॉन्ड शेयर करते हैं एक दूसरे के साथ। और कई बार गुरु रंधावा की दिली ख्वाहिश रहती है कि वो कुछ न कुछ पवन सिंह के साथ ज़रूर कुछ करे अच्छा इनोवेटिव, और वो काम लगता है जल्द ही हमें दिखाई भी दे, क्योंकि इन दोनों की बॉन्डिंग देखकर तो यही लगता है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना।